Good morning all of you, so today we are having a topic called punctuality, so what is punctuality, punctuality is to do work at its right time, so जो काम हम सही समेपे कर दें, उसे हम punctuality बोलते हैं, यह क्यों important है, क्योंकि यह हमारे लाइफ को एक पाथ लेती है, एक लाइफ को सक्सेस बनाने के लिए, उसको उस पाथ को क्या करती है, डिफाइन करती है, अब हम स्टूदेंस की बात करें, तो punctuality स्टूदेंस में क्यों important है, यह स्टूदेंट को एक confident child बनाती है, successful student बनाती है, discipline लाती है उस स्टूदेंट में at a very young age and it builds strength of character, क्योंकि एक इनसान या कोई भी इनसान, दूसरे इनसान पर तब तक भरोसा नहीं करता, जब तक वो time का पाबंध ना हूँ, that means that person should be punctual at its own work, so अगर हम कहते हैं कि students में punctuality को नहीं चाहिए, तो उसका पूरा-पूरा श्रे उनके माता-पिता को भी जाता है, माता-पिता punctual रहना सिखाएंगे, तो बच्चे वो punctuality सीखेंगे, तो उस punctuality में माता-पिता या parents का क्या रोल है, माता-पिता का ये रोल है कि वो एक example की तरह से lead कर सकते हैं, वो कुछ ऐसा काम दें, जो वो manage कर सके time को अपने बच्चों से, बच्चों को से करवाएं हो, बच्चों को ये सिखाया जाए कि अगर आप ये time पे काम नहीं करेंगे, तो आपको क्या गलत consequences उनको भुगतने पड़ेंगे, So, I think punctuality एक ऐसा word है, जो हमें बच्चपन से सिखाया जाता है, और हम life के end तब उसको सीखते ही जाएंगे, So, I think एक आपको समच आया होगा, so be pangjul in your life, thank you so much.